हेलो दोस्तों आपको बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर है या फिर एक वीडियो एडिटिंग करना चाते हैं तो उसके लिए जरुरॉरी होता है कि आप उसकी जुम आवाजंगे वह से क्लिर और शुन रेगुलर आपको 3-4 गंटे या फिर 5-7 गंटे अगर बैटना है और वीडियो एडिटिंग करना है तो आपके कान दर्थ करने लग जाएंगे तो इसके लिए लोग सोचते हैं कि हमें एक desktop या फिर जो भी laptop के पास में दो speaker लगा दे और उसके बाद में जो आवाज है यानि कि ओपन आवाज में हम वीडियो को एडिट करें या ओडियो को एडिट करें तो उसके लिए अब confusion यह रेता है कि खरिदना कौन सा होता है तो आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आपको Nano Cash Series K3 JBL का studio monitor तो देखते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर जो box से उसको unbox करते हैं और box के inside में क्या गया मिलता है आपको वो देखते हैं इस box के अंदर एक और box निकला है जिसके उपर काई सारे content दिये गया है तो अपन box content की भी बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं Nano Cash Series यानि कि JBL कंपनी का Nano Cash Series का यह studio monitor है और K3 EU powered monitor K3 का मतलब यहाँ पर यह होता है कि 3 inch अगर आप एक YouTuber है या फिर आफ वीडियो एडिटर है या फिर आप यानि कि शादी के वीडियो एडिटिंग करते हैं तो आप यहाँ पर K3 यानि कि 3 inch 3 inch का लेना चाहिए अब मैं यहीं कहे रहाँ कि यहीं आपको खरिदना है लेकिन आपको टेकनोलोजी में ध्यान रखना है कि 3 inch का खरिदे अगर इससे भी बड़िया अगर आप यानि कि professional audio editor है तो आप यानि कि high level पर audio editing करना चाहते हैं या फिर music studio है आपके पास जिसमें या याँ पर user manual जिसमें सब कुछ mention किया गया है कि इसे stroll कैसे करना है इसमें क्या के function से क्या के feature से वो सब कुछ आप इसमें देख सकते हैं इसके बाद मैं मिलते है monitor speaker जो यहाँ पर एक जोड़ा है यानि कि एक और एक ये दो उसके बाद मैं power code दी गई है जो यानि कि back side में जोड़ने के लिए अब यहाँ पर मिलते है 3.5 mm RCA white and red cable जो काम में आएगी आपके desktop से या फिर computer से या फिर आप mobile से जोड़ना चाते हैं तो उससे आप जोड़ सकते हैं दोस्तों बात कर लेते हैं अपन installation की installation कैसे करना है यहाँ पर यह दोनों speaker रख दिये हैं मैंने और यह हैं यहाँ पर आप देख रहें कि plug-j cable हैlog को लूँगा मैं और यहाँ पर देख रहें आप एक side में R यानि कि right वाला जो speaker हैं वहाँ पर input लिखा हुवा है यहां से connect करूँगा यानि कि एक में input और एक में output तो यह दोनो pair बन गई यानि कि जोड़ा बन गया है उसके बाद में आप देखते हैं कि एक power code दिया गया है यानि कि power cable है जो यहाँ पर जो left side का speaker है वहाँ निचे की side में आपको connect करना है यह connect हो गया है connect करने के बाद आप देखते हैं कि power code का दूसरा जो सीरा है जो आप grid से जहाँ पर भी grid board है वहाँ पर आप connect कर दीजे इन दोनों को connect कर दिये हैं अब भारी आती हैं आपके computer desktop या फिर mobile से connect करने कि कैसे करना है यहाँ पर आप देखते हैं कि laptop वाला जो monitor है वहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक RCA लिखा हुआ है जिसमें laptop right का निशान है तो जहाँ पर right है वहाँ पर RAID का निशान है और अपने RCA जो cable है उसमें दो सीरे हैं एक RAID है और एक white है तो RAID वाला है वो आपको RAID में लगाना है और उसके बाद में RCA white तो white लगाना है यहाँ पर अब दूसरा सीरा रहता है 3.5 mm jack 3.5 mm jack है वो आप यहाँ पर mobile के यहाँ पर भी लगा सकते हैं इसके बाद में अगर आपके पास laptop है तो laptop से अगर लेना चाहते हैं आप input laptop से भी लगा सकते हैं आपके पास desktop है तो desktop से भी connect कर सकते हैं दोस्तों आप बात करते हैं अपन इसको कैसे चलाना है चलाने के लिए आप देखते हैं कि यहाँ पर laptop वाला जो monitor है यहाँ पर उपर के side में JBL लिका हुआ है इस switch को आपको press करना है जैसे मैंने press किया यहाँ पर green light जलना शुरू हो गई है दोस्तों आप live देख लेते हैं कि इसकी आवाज कैसी आ रही है तो चलिए सुनते है लिए सुनते है दोस्तों बात कर लेते कि क्या हम इसे Bluetooth से भी connect कर सकते हैं हाँ दोस्तों बिल्कुल Bluetooth से connect कर सकते हैं चलिए मैं Bluetooth से भी connect करके दिखाता हूँ कैसे connect करना होता है यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपके जो mobile है या भी चूबी डिवाइस है उसमें Bluetooth को on कर लिजे Bluetooth on करने के बाद आप देखते हैं कि यहाँ पर जो laptop monitor है laptop monitor के back side में एक pair switch है pair switch को press कीजिए जैसे आप pair switch को press करेंगे तो यहाँ पर आप देखते हैं कि mobile से Bluetooth device connect हो चुका है अब आप song चलाइए दोस्तों आप बात कर लेते हैं studio monitor के specification यानि के technical details के बारे में यहाँ पर frequency range है 60 Hz से लेकर 20 kHz तक crossover है 4.5 kHz तक maximum HPL 1 meter यानि के 98 dB तक maximum input level unbalance plus 6 dB और balance plus 20.3 dB तक input connector आप Bluetooth से connect कर सकते हैं RCA से connect कर सकते हैं AUX unbalance से connect कर सकते हैं सबसे बढ़िया बात यहाँ पर TRS से भी आप connect कर सकते हैं दोस्तों कर यहाँ पर warranty की बात करते हैं तो company आपको studio monitor पर एक साल की warranty प्रोवाइड करते हैं अगर एक साल में कोई भी problem आती है तो आप online भी claim कर सकते हैं या पर service center से भी claim कर सकते हैं अगर यहाँ पर price की और खरिदने की बात करते हैं तो price इसकी MRP देखेंगे तो आप चोग जाएंगे सकते हैं या पर कोई भी issue आता है तो भी आप replacement में दे सकते हैं दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट करके बताए वीडियो को शेयर करें वो लाइक करें साथ में अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन को जरूर हिट करें क्योंकि आने वाले वीडियो आप सबसे पहले देख सकते हैं अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पेच पर देख रहे हैं तो आप तुरंत फोलो करें ताकि आने वाले वीडियो आप सबसे पहले देख सकते ह मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए जैवारा जैरास्तान वंदेवात्रम